हेलो दोस्तों, मैं सौरभ हार्दिक स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने परिवार the solution institute पे। तो आज हम लोग बात करने वाले हैं भाई यहाँ से यूपी पुलिस कांस्टेबल का जो हम लोग क्लास चला रहे थे, आज हमारी ये क्लास नंबर होने वाली है चौथी। ठीक है भाई, क्लास नंबर होने वाली चौथी। पीछे हम लोग तीन क्लास कर चुके हैं, तो जिन्होंने अभी तक वो क्लास नहीं देखी वो चैनल की प्लेलिस्ट पे चले जाना भाई, वहां से वो सारी क्लासेस आपको मिल जाएंगी। और इस क्लास का जो पीडीएफ है वो आपको मिल जाता है टेलीग्राम पे। ठीक है भाई, इस क्लास का पीडीएफ जो है आपको टेलीग्राम पे मिल जाता है, तो टेलीग्राम का लिंक डिस्क्रिप्शन पे दिया है, वहां से ज्वाइन हो जाना, पीडीएफ वहां से मिल जाएगा। ठीक है भाई, तो चलिए आज की क्लास को हम लोग स्टार्ट करते हैं। और आज हम लोग पढ़ने वाले हैं भाई तीन चैप्टर। एक हम लोग पढ़ेंगे यहाँ से डिक्शनरी जो होती है, डिक्शनरी के बारे में देखेंगे, और जंबलिंग देखेंगे, और उसके बाद वर्ड फॉर्मेशन। ये तीन चीजें हैं जो हम लोग आज यहाँ से पढ़ने वाले हैं। बहुत छोटे ही चैप्टर होते हैं, इनको आज हम लोग खत्म करेंगे। ठीक है भाई, तो जिन्होंने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है सभी लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे और हमारे साथ जुड़ जाएंगे। तो चलिए भाई आगे हम लोग बात करते हैं कि आज हम लोग पढ़ने वाले हैं भाई यहाँ से डिक्शनरी के बारे में। तो डिक्शनरी जो हमारे पास यहाँ पे होती है, डिक्शनरी हम लोग मेन चीज यहाँ पे पढ़ते हैं जो इंग्लिश वाली होती है। क्या? इंग्लिश, यानी कि जिसे हम लोग हिंदी में बोलते हैं शब्दकोश। डिक्शनरी यानी कि शब्दकोश। जैसे आपने डिक्शनरी की बुक देखी होगी, उसमें क्या होता है कि जो भी उसमें मीनिंग होती है वो ए से जेड के ऑर्डर में सेट होती है, यानी पहले टोटल ए वाली दे होती है, फिर उसके बाद जेड में, यानी कि एक अल्फाबेट के ऑर्डर में सेट होती है। पहले टोटल ए की दी होती है, फिर बी, फिर सी, इस तरीके से दी होती है। तो बस वही चीज हमें इस चैप्टर में करना है कि जो भी क्वेश्चन पूछेगा उसे अल्फाबेट ऑर्डर में सेट करना है या तो फिर उल्टा करना है, बस उसी तरीके हमें यहाँ पे सेट करना होता है। किस तरीके से करेंगे वो सारी चीजें हम लोग यहाँ पे देखेंगे। यहाँ पे थोड़ा सा जो लिखा हुआ है उसे थोड़ा सा देख लेते हैं कि शब्दकोश में शब्द अंग्रेजी वर्णमाला क्रम के अनुसार होता है, यानी कि डिक्शनरी में क्या होता है, शब्द जो होते हैं अंग्रेजी वर्णमाला के अनुसार होते हैं। कुछ दिए गए शब्दों को शब्दकोश के अनुसार व्यवस्थित करने के लिए उन शब्दों के प्रथम अक्षर के आधार पर तुलना की जाती है। कैसे कि भाई अगर हमें सेट करना है तो उन्हें आप कैसे करोगे कि भाई उनके जो है पहले लेटर जो होते हैं उसके हिसाब से क्या करोगे, उन्हें सेट करोगे। यदि शब्दों में पहले अक्षर एक समान है तब शब्दों के दूसरे अक्षर के आधार पर तुलना की जाएगी। इसी प्रकार यदि दूसरा अक्षर भी समान है तब उसके आगे वाले से करेंगे। यानी कि हम अक्षरों से क्या करते हैं, लेटर से हम लोग कंपेयर करते हैं, और जब तक उनमें जो है तुलना नहीं हो जाती तब तक ये प्रक्रिया जो है हमारी चलती रहती है। ठीक है भाई, बोलो। तो चलो हम लोग कुछ यहाँ पे एग्जाम्पल से देख लेते हैं कि एग्जाम्पल जैसे मानो आपको यहाँ पे दे दिया गया कि हमारे पास क्या है कि एप्पल है, और यहाँ पे दे दिया गया कि भाई बैट है, और यहाँ पे दे दिया गया कि भाई कैट है, और इसमें बोला गया कि भाई ये पहले नंबर पे है, ये दूसरे पे है, ठीक है, बोलो, और ये हमारे पास तीसरे पे। इसमें थोड़ा सा चेंज करते हैं, यहाँ पे आपको क्या दे देता है, कैट दे देता है, और यहाँ पे दे देता है बैट।
ठीक है, तो यहाँ पे हमारे पास ये दूसरा हो गया, ये तीसरा हो गया। तो अब क्या बोलेगा कि इन्हें जो है हमें सेट करना होगा। इन्हें क्या करना होगा भाई मेरे, इन्हें हमें क्या करना होगा, इन्हें हमें यहाँ पे सेट करना होगा। किस तरीके से, अल्फाबेट के आर्डर पे। कैसे सेट करना होगा भाई, अल्फाबेट के आर्डर पे सेट करना होगा। यानी कि यहाँ पे जब आप अल्फाबेट के आर्डर में सेट करोगे तो पहले क्या आएगा, पहले ये एप्पल वाला आएगा, पहले हमारा ए आता है, उसके बाद हमारा बी आता है, यानी कि ये तीसरा यहाँ पे आएगा, फिर हमारा ये सी आएगा, यानी कि इस क्रम में इनको हम सेट करेंगे। बस इसी तरीके से हमारे पास क्या होता है, क्वेश्चन जो है वो पूछे जाते हैं। ठीक है भाई, बोलो बात आपको समझ में आई कि नहीं? ठीक है, बोलो, चलो ठीक है भाई, बोलो। इसी तरीके से हमारे पास क्या होते हैं, क्वेश्चन जो है पूछे जाते हैं। ठीक है, अगर यहाँ पे क्या होता है कि मानो कि हम पहले लेटर से नहीं कंपेयर कर पाते, सभी जगह पे हमारे पास क्या होता है, जैसे मानो कि यहाँ पे हम लोग दे देते कि भाई एप्पल है, यहाँ पे हम लोग ए से कोई मीनिंग ले लेते कि जैसे, ठीक है, ए से हम लोग ले लेते हैं कुछ भी यहाँ पे, ठीक है, जैसे हम लोग लिख लेते हैं कि भाई एम हो गया, ठीक है, या फिर यहाँ पे लिख लेते हैं आर ओ लिख लेते हैं इस तरीके से। तो यहाँ पे हमारे पास अब क्या कंपेयर करेंगे कि इनके दूसरे लेटर से कंपेयर करेंगे, जब पहला सेम है तो। अब यहाँ पे क्या है, पी है, यहाँ पे आई है, यहाँ पे आर है, तो अब इनमें देखेंगे कौन पहले आता है। ठीक है, तो अगर आप देखोगे, ठीक है, तो यहाँ पे हमारे पास क्या आएगा, आई आएगा। ठीक है, बोलो आई आएगा हमारा नौ पे आता है तो आई पहले आएगा, तो हम क्या बोलेंगे कि भाई पहले ये वाला लेटर आएगा, फिर उसके बाद देखेंगे तो आई के बाद हमारे पास क्या आता है, बोलो पी हमारा कहाँ पे आ जाता है, पी हमारा आ जाता है भाई सोलह पे, और ये जो हमारा आर होता है, आर हमारा कहाँ पे आता है, आर हमारा आता है अठारह पे, तो यानी हमारे पास फिर उसके बाद ये आएगा, एम के बाद ये आएगा, फिर इसके बाद ये करेंगे। इस तरीके से हम लेटर में क्या करते हैं, वहां पे कंपेयर करते हैं। बोलो भाई बात समझ में आ रही है? ठीक है, बोलो, ठीक है, चलो भाई आगे अब हम लोग देखते हैं, क्वेश्चन से समझते हैं कि हमें किस तरीके से करना है। तो यहाँ पे देखोगे हमें इस तरीके से यहाँ पे क्वेश्चन बोलेगा हमसे कि अंग्रेजी शब्दकोश के क्रमानुसार निम्नलिखित शब्दों को व्यवस्थित करो। तो यहाँ पे तुम क्या करोगे कि ये जो यहाँ पे दिए हुए हैं ना पांच, इनको क्या करना है, अंग्रेजी शब्दकोश के क्रम के अनुसार यहाँ पे व्यवस्थित करना है। ठीक है, अंग्रेजी शब्दकोश के क्रम के अनुसार इनको जो है हमें यहाँ पे व्यवस्थित करना है। तो जब इन पे आप कंपेयर करोगे पहले लेटर से, तो यहाँ पे देखोगे आई सब में पहला वही है, तो पहले लेटर से तो हम डिसाइड नहीं कर पाएंगे। दूसरा भी देखते हो तो एन सभी जगह पे है, तो इससे भी हम क्या है डिसाइड नहीं कर पाएंगे। जब तीसरा लेटर देखते हो तो आपको इन दोनों पे एच मिलता है और उसके बाद आपको जी मिलता है और एफ मिलता है। तो अब इसके हिसाब से आप कंपेयर करोगे कि इनमें से सबसे छोटा लेटर कौन सा है, तो आप बोलोगे सबसे छोटा लेटर एफ है। यानी अब एफ जब देखोगे इनके बाद तो इन दो पे एफ आया हुआ है, तो अब इन दो पे एफ आ गया तो हम इनका आगे देखेंगे चौथा लेटर। चौथा जब देखोगे तो इस पांचवें वाले पे ए आया है, क्या आया है, ए, यानी कि ये पांचवा वाला हमारे पास पहला होगा। तो जैसे ही पांचवा हमारा पहले आएगा तो आपके जो चौथे ऑप्शन पे ये चार दिए हुए हैं ना, ये दोनों ऑप्शन तो पहले ही हट जाएंगे, इन पांच वाले में हमें देखना है। अब ये हमारा पांच पहले आएगा तो फिर उसके बाद ये हमारा एल वाला आएगा, यानी कि चौथा आएगा। अब बच्चे हमारे पास ये तीन लेटर, इन पे जब कंपेयर करते हैं तो अब यहाँ पे देखोगे कि भाई एच और जी है, बोलो तो एफ के बाद हमारे पास जी आता है, तो हमारे पास ये जो तीसरा यहाँ पे क्या आएगा, तीसरा आएगा। अब इसके बाद हम एच से जब कंपेयर करेंगे तो यहाँ से हम डिसाइड नहीं कर पाएंगे, तो इनके आगे वाले पे जाएंगे। आगे जाएंगे तो एच के बाद यहाँ पे ए है और यहाँ पे हमारे पास क्या है, ई है। तो आपको पता है ए और ई में पहले क्या आता है, ए वाला आता है, तो हम पहले क्या कर देंगे कि यहाँ पे पहला हो जाएगा, उसके बाद दूसरा हो जाएगा। तो ऑप्शन आपका क्या सही हो जाएगा, five four three one two. और आपको ये तीन यहाँ पे तीन लेटर से ही, यानी जब तीन लेटर तक आप जाओगे तो आपको पता चल जाएगा कि फाइव फोर थ्री है, ये ऑप्शन हट जाएगा। तो आपको पूरा भी सॉल्व करने की जरूरत नहीं है, तीन से चार लेटर तक सॉल्व करोगे आपका क्या हो जाएगा, आंसर आ जाएगा। इसी तरीके से हम लोग आगे देखेंगे, यहाँ पे जो है दिए गए शब्दों को अंग्रेजी वर्णमाला के अनुसार हमें व्यवस्थित करना है। तो यहाँ पे जब हम देखते हैं तो यहाँ पे भी हमारे पास क्या होता है, पहला लेटर तो देखो हमारे पास सब दूर क्या है, डी है, और दूसरा भी लेटर हमारे पास ई है, यानी इन दो लेटर से तो हम डिसाइड नहीं कर पाएंगे कि कौन सा पहले आएगा। ठीक है, अब जब तीसरा लेटर देखेंगे तो एक हमें एफ एम मिल रहा है, एक हमें एफ मिल रहा है, एक हमारे पास यहाँ पे एस है, ठीक है, और एक हमारे पास सी है। तो इन सब में छोटा क्या है, इन सब में छोटा सी है। बोलो तो हम इन सी वालों को देखेंगे तो यहाँ पे सी के हमारे पास कितने लेटर हैं, दो हैं। तो इनके आगे वाले से देखेंगे तो एक हमारे पास क्या है, ओ है, एक हमारे पास आर है। ठीक है, तो हमारे पास क्या होता है कि ओ हमारे पास पहले आता है, क्या होता है, ओ हमारे पास पहले आता है, यानी कि छठवें नंबर वाला पहले आएगा और उसके बाद ये हमारे पास पांचवा नंबर आएगा। यानी जो छठवें से स्टार्ट होगा हमारे पास वो ऑप्शन सही होंगे, ये दोनों हमारे पास पहले ही हट जाएंगे। तो छह और पांच, अब इसके बाद हमें देखना रहेगा इन दोनों का काम हो चुका है, इनमें देखेंगे। तो अब देखो यहाँ पे क्या है कि हमारे पास बचे क्या, एस, एफ और एम। अब इनमें से सबसे छोटा कौन है, एफ हमारे पास सबसे छोटा है, और एफ देखेंगे तो हमारे पास इसमें आया है, किसमें भाई मेरे दूसरे वाले में। ठीक है, बोलो बताओ भाई जल्दी से कि यहाँ पे हमारे पास क्या होगा, एफ जो आया है हमारे पास वो कहाँ पे आया है, दूसरे वाले पे आया है। तो जैसे ही आप इन तीन लेटर तक सॉल्व करोगे तो आपको मिल जाएगा कि छह पांच दो क्रम वाला जो है वो सही हो जाएगा, ये हमारे पास क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा। बोलो बात समझ में आई? तो इस तरीके से आपको यहाँ पे इनको कंपेयर कराना है बस, और कुछ नहीं करना है, ठीक है। ये होती है अंग्रेजी वर्णमाला, इससे इस टाइप के क्वेश्चन बनते हैं। इसको भी आप कर लोगे। अंग्रेजी शब्दकोश के अनुसार निम्नलिखित शब्दों को व्यवस्थित करना है, यानी अंग्रेजी वर्णमाला के आधार पर ही व्यवस्थित करना है, ये भी आप कर लोगे, ठीक है। बोलो उसके बाद आपको क्या करना होगा, ठीक है, इसके बाद आपको क्या करना होगा कि इसको जब आप कर लोगे, तीसरे को आप लोग कर लेना भाई मेरे, आंसर यहाँ पे तीसरे वाले पे जो भी आएगा आप कर लोगे। अगर कहो तो आंसर आपको बता दिया जाता है कि भाई मेरे तीसरे वाले पे आंसर क्या आएगा, ठीक है। यानी कि यहाँ पे आंसर आएगा five one four two three, क्या आएगा five one four two three, ये आंसर आएगा। आप इसको अपने से खुद से सॉल्व करना, आपको थोड़ा प्रैक्टिस भी हो जाएगी। आगे देखते हैं तो देखो यहाँ पे अब क्या बोला है, दिए गए शब्दों को अंग्रेजी वर्णमाला के अंग्रेजी वर्णमाला अनुसार उनके विपरीत क्रम में सेट करना है। ये यहाँ से आपका एक टाइप टू नंबर का क्वेश्चन हो जाएगा जो अल्फाबेट से पूछता है। तो देखो इनको विपरीत क्रम में सेट करना है, तो आप यहाँ पे या तो इनको विपरीत क्रम पे सेट करते हो या तो इनको क्या करो कि भाई जिस ऑर्डर पे होता है उसी पे सेट कर लो और उस ऑप्शन को ही पलट दो। कैसे, देखो आओ हम लोग यहाँ पे देखते हैं। अगर यहाँ पे देखोगे तो इन दो लेटर से तो हम डिसाइड नहीं कर पाएंगे क्योंकि ये दोनों जगह पे सेम है। बोलो बात आपको समझ में आई। उसके बाद हमें क्या मिलेगा, एच मिलेगा और हमें मिला कि तीसरा लेटर जी है और एफ है। तो अब इनमें से सबसे छोटा कौन है, एफ छोटा है। तो अब इन दोनों में से बात फंसेगी कि भाई इनको पहले कैसे लिखें, क्योंकि एफ हमारे पास यहाँ भी, एफ हमारे पास यहाँ भी है। बोलो बात आपको समझ में आई कि नहीं। तो एफ में जब बात फंसेगी तो आगे लेटर देखेंगे तो ए, यानी कि हमारे पास क्या है, पांचवा पहले आएगा, पांचवा लेटर हमारे पास क्या होगा, पहले आएगा। हम देख क्या रहे हैं, हम लोग सीधे क्रम पे देख, देख रहे हैं, बोला हमसे विपरीत है, तो हम जब सीधे क्रम से देख रहे हैं तो जो आंसर सीधे क्रम से आएगा इसको हम पलट देंगे। तो जब एक हिसाब से आप पलटोगे तो ये जो पांच पहले आ रहा है ना, तो ये आखिरी पे जाएगा, यानी कि जिन ऑप्शन में आखिरी में पांच है हम उसको रखेंगे, बाकी इनको हटा देंगे, ठीक है। तो बोलो ये पांचवा हमारे पास पहला आया, इसके बाद हमारे पास ये चौथा आएगा। तो फाइव और फोर, यानी जब इस ऑप्शन को आप पलटोगे तो आपके पास क्या बनेगा, ये वाला ऑप्शन आपके पास बन जाएगा पीछे से फाइव और फोर। चाहो तो और आगे कर सकते हो। अब जी और एच में देखोगे तो सबसे पहले क्या होगा, जी आएगा। जी आने का मतलब कि ये वाला ऑप्शन हमारा आ जाएगा यहाँ पे, इसके बाद दूसरा आ जाएगा। फिर जब एच में देखोगे यहाँ पे दोनों सेम है एच, तो अब हम तीसरा आगे लेटर देखेंगे चौथा वाला, तो ये ए, यहाँ पे ई है, तो पहले ए वाला आएगा, यानी कि पहला आएगा उसके बाद हमारे पास तीसरा आएगा। देखो ये अगर आपने सीधे देखा तो इस हिसाब से आंसर बना, लेकिन हमसे पूछा क्या था, विपरीत, तो हम इसको विपरीत जब पलटेंगे तो क्या हो जाएगा, three one two four five. बोलो, और यही आंसर तो आपसे बोला गया क्या, three one two four five.
ठीक है, तो इसलिए जब विपरीत बोलता है ना, आप उसको कर लो सीधे ही, सीधे ही करोगे, बस आपको आंसर पलटना रहेगा। तो जब आप सीधे करोगे तो जो पहले आएगा वो यहाँ से लास्ट में होगा, क्योंकि हमसे विपरीत पूछा है। बस बातें हो जाएंगी सॉल्व। बोलो भाई मेरे, बात इतनी सी समझ में आई कि नहीं आई आपको? तो ये अंग्रेजी वर्णमाला के एक दूसरे तरीके के क्वेश्चन, इनको आप, आप कर लोगे विपरीत वालों को, करना कुछ नहीं, सीधे ही सॉल्व कर दो, बस उनको आंसर दे दो। आगे देखते हैं, यहाँ पे क्या है, वर्णमाला अनुसार व्यवस्थित किया जाए तो तीसरे स्थान पर। अब देखो ये कुछ अलग टाइप का है, कुछ नहीं, हमको सिर्फ अंग्रेजी वर्णमाला के आधार पर ही देखना है, बस यहाँ पे ये देखना है जो तीसरे पे आ रहा होगा उसको हमें यहाँ पे आंसर करना है। ठीक है, देखो कंपेयर कराओ तो पहले लेटर से तो आप डिसाइड नहीं कर पाओगे क्योंकि हर एक जगह पे क्या है, यू है। बोलो अब आगे जब लेटर देखते हो तो आपको क्या मिलता है, आर मिलता है, एस मिलता है, आर है यहाँ पे, एस है और क्या है, टी है और एन है। तो अब बताओ इनमें से सबसे पहले क्या आएगा, बोलो। तो सबसे पहले आप बोलोगे मेरे भाई कि हमारे पास क्या आएगा, आर आएगा, क्योंकि P Q R S T है ना, तो आर हमारे पास पहले आएगा। बोलो बताओ आर हमारा कहाँ, एन हमारे पास पहले आएगा ना, एन हमारा कहाँ पे आता है, एन आता है चौदह पे, ये आता है हमारे पास बीस पे, ये आता है उन्नीस पे और ये हमारे पास आता है अठारह पे। तो ये हमारे पास एन पहले आएगा, तो एन वालों को हम पहले देखेंगे। तो एन वाले हमारे पास ये दो हैं, एन वाले हमारे पास कितने हैं, दो हैं। तो अब इन दो में पहले कौन आएगा, तो एन के आगे देखोगे यहाँ पे भी आई है, यहाँ से हम डिसाइड नहीं कर पाएंगे। एक और आगे देखेंगे, यहाँ पे क्यू है, यहाँ पे टी है। तो बोलो टी पहले आता है कि क्यू आता है, तो आप बोलोगे पहले क्यू आता है, यानी कि सातवां पहले हो जाएगा, उसके बाद ये हमारे पास छठवां हो जाएगा। अब बचे हमारे पास ये, ठीक है, इस एन का काम हो गया हमारे पास। अब इनमें कौन छोटा है, सबसे छोटा है आर। तो आर वालों में देखेंगे हम जब, तो यहाँ पे हमारे पास क्या आएगा, बोलो। आर वालों में जब हम देखने जाते हैं तो आर के हमारे पास दो है, दो होने के बाद हम आगे वाला देखेंगे तो ए यहाँ पे, यहाँ पे भी है, यानी कि पहला आएगा यहाँ पे, यहाँ पे पहला आएगा, फिर यहाँ पे हमारे पास दूसरा आएगा। ठीक है, आर वाले हमने देख लिए। अब एस वाले देखते हैं तो एस वाले हमारे पास कितने हैं, एस वाले हमारे पास दो हैं, तो इनके ठीक आगे देखेंगे तो एच हमारा पहले आता है, यानी कि चौथा आएगा, फिर हमारे पास तीसरा आएगा। अब अगर टी वाला देखते हैं तो टी वाला तो हमारा सबसे ही लास्ट में आएगा ये। तो इस क्रम का कुछ हमारे पास ये बनेगा। ठीक है, तो अब हमसे क्या पूछा है, तीसरे स्थान पे कौन आएगा, तो तीसरे पे कौन आ रहा है, पहला वाला, यानी कि यूरेनियम। तो ये हमारा आंसर होगा, यहाँ से यूरेनियम आंसर होगा जो तीसरे पे आ रहा है। उसके कहने का मतलब था अंग्रेजी वर्णमाला के अनुसार जब व्यवस्थित करोगे तो तीसरे स्थान पर क्या आएगा, तीसरे पे पहला वाला आ रहा है, यानी पहले का मतलब क्या है, यूरेनियम। तो पांचवें नंबर का आंसर भाई मेरे क्या हो जाएगा, पांचवें का जो आपके पास आंसर हो जाएगा वो क्या हो जाएगा, यूरेनियम हो जाएगा। तो कुछ इस तरीके के भी आपके पास यहाँ से क्वेश्चन बनते हैं। अगर आपसे बोला था तीसरा तो आपको सिर्फ यहीं तक सॉल्व करने की जरूरत थी, आगे जरूरत नहीं थी। बोलो ठीक है, बस आपको सिर्फ कंपेयर करना है, बात आप समझ गए ना। चलो आगे देखते हैं। यहाँ पे देखो तीसरे पे कौन आएगा, इसको भी आप सॉल्व कर लेना। इस पे आंसर हमारे पास क्या आएगा, क्या इस पे हमारे पास शायद गोमती आंसर आ रहा है? बोलो, इस पे हमारे पास आंसर क्या आएगा भाई मेरे? इस पे हमारे पास आंसर आएगा जो वो गोमती आएगा, ठीक है। इसको भी आप सॉल्व कर लेना अपने हिसाब से, जो अभी बताएगा प्रैक्टिस हो जाएगी थोड़ी सी। आगे चलते हैं, ये हमारा डिक्शनरी खत्म हुआ। डिक्शनरी पे हमारे पास सिर्फ तीन तरीके के क्वेश्चन ही पूछे जाते हैं। अगर हम लोग बात करें तो क्या पूछे जाते हैं कि सबसे पहले तो अंग्रेजी वर्णमाला के अनुसार व्यवस्थित करेंगे तो क्या होगा, ठीक है, ये क्वेश्चन पूछा जाता है। इसके बाद अगर हम लोग बात करें अगर आगे, तो आगे फिर यही टाइप का क्वेश्चन है, ये इसको आप कर लेना। इसके बाद बोलता है विपरीत क्रम में, तो विपरीत क्रम में कुछ नहीं करना, आप क्रम में सॉल्व करने के बाद आंसर को पलट दो। हमने क्रम में सॉल्व किया, आंसर को पलट दिया, हमारा आंसर आ गया। आगे अगर बात करें तो वर्णमाला के अनुसार व्यवस्थित किया जाए तो कौन सा तीसरे पे आएगा, तो व्यवस्थित करने तीसरा, यानी आपको तीसरे लेटर तीसरे तक जाना है, तीसरे पे क्या आ रहा है पहला, तो वही आपको आंसर कर देना कि यूरेनियम हो जाएगा। इतनी सी बात थी यहाँ पे। यहाँ पे तीसरा बोला है तो यहाँ पे तीसरे पे क्या आ रहा है, गोमती आ रहा है। गोमती कहाँ, ये वाला ऑप्शन सही हो रहा है, गोमती वाला, ठीक है। बोलो आगे, आगे अब आते हैं वर्ड फॉर्मेशन। अब देखो वर्ड फॉर्मेशन क्या होता है, इसके बारे में हम लोग थोड़ा सा समझ लेते हैं भाई मेरे कि वर्ड फॉर्मेशन क्या है, ठीक है। वर्ड फॉर्मेशन को हम लोग हिंदी पे बोलते हैं भाई मेरे शब्द गठन। क्या बोलते हैं इसको? इसको हम लोग बोलते हैं हिंदी पे शब्द गठन। वर्ड फॉर्मेशन को बोलते हैं शब्द गठन। बात आपको समझ में आई? वर्ड फॉर्मेशन को हम क्या बोलते हैं? शब्द गठन बोलते हैं, ठीक है। बोलो इसमें क्या करना है, इस टॉपिक के अंतर्गत आने वाले प्रश्नों में हम एक शब्द दिया जाता है और उस शब्द में आने वाले अक्षरों का प्रयोग करके किसी शब्द का गठन किया जाता है या नहीं किया जाता, ये पूछा जाता है। क्या पूछा जाता है? देखो जैसे यहाँ पे ये क्वेश्चन है, यहाँ पे क्या दिया गया है, निम्न प्रश्न में दिए गए वैकल्पिक शब्दों में से उस शब्दों को चुने जिसका निर्माण इसके अक्षरों का प्रयोग करके नहीं किया जा सकता है। किसका? इसका। ये जो है ना, ये जो शब्द दिए गए हैं तो इनमें से कौन सा ऐसा ऑप्शन है जिसमें इसका प्रयोग करके नहीं बनाया जा सकता है। तो अब देखो हमें यहाँ करना क्या होता है, यहाँ पे हमें ये करना होता है, इनको देखना होता है। जैसे लिमिटेशन बनाया हुआ है तो एल भी यहाँ पे आया है, आई भी हमारे पास यहाँ पे आया है, एम भी आया है और ये आई आया है, यानी कि दो बार आई आए हुए हैं तो कोई दिक्कत नहीं है। ए टी भी आया है हमारे पास, ये ए भी हमारे पास आया हुआ है, टी टी भी हमारे पास डबल है, यहाँ डबल है, आई यहाँ पे फिर से है, यानी आई हमारे पास यहाँ पे तीन है, यहाँ पे भी तीन है, तो ओ है, फिर ओ है, फिर एन है, यानी कि हम जो इसके जो लेटर हैं, जो इस पहले वाले के लिमिटेशन के जो लेटर हैं वो सारे के सारे इसके अंदर आते हैं, सारे के सारे क्या है, मल्टीप्लीकेशन जो ये शब्द लिखा हुआ है इसके अंदर इस पहले वाले ए वाले के सारे के सारे लेटर आते हैं। अब देखो करना क्या है कि जैसे यहाँ पे ये एन है ना, बस इतना हमें याद रखना है कि जो लेटर जितनी बार यहाँ पे आया है उतने बार होना चाहिए, उससे ज्यादा बार नहीं है। अब जैसे एन हमारा एक बार है ना, तो अगर एन कहीं पे, अगर इस पे दो बार आया होता तो फिर ये हमारा नहीं बनता। क्यों? क्योंकि हमको जितने लेटर यहाँ पे दिए बस उनका यूज करके बनाना है, जो यहाँ पे है वो सारे के सारे इसके अंदर होने चाहिए। तो पहला तो हो गया। एक्शन में देखो ए और सी, ए भी हमारा है, सी भी है, टी भी है हमारा, आई भी है हमारा, ओ भी है हमारा, एन भी है, यानी एक्शन भी हमारा इससे बन सकता है। एप्लीकेशन देखो, ए है हमारे पास, पी, डबल पी चाहिए हमें, यहाँ पे एक ये पी है और दो पी नहीं है हमारे पास, यानी कि यहाँ पे दो पी हमें चाहिए, लेकिन यहाँ पे सिंगल पी है, इसलिए ये ऑप्शन ऐसा है जो इसके द्वारा नहीं बनाया जा सकता। क्यों नहीं बनाया जा सकता? क्योंकि एप्लीकेशन के लिए हमें दो पी चाहिए और हम यूज क्या कर सकते हैं जो हमें यहाँ पे दिया है। यहाँ पे हमें सिर्फ सिंगल पी दिया है तो हम सिंगल पी ही यूज कर पाएंगे, डबल नहीं यूज कर पाएंगे, इसलिए ऑप्शन सी हमारा क्या हो जाएगा कि ये हमारा क्या है, इसका प्रयोग करके इसको नहीं बनाया जा सकता है। और टिपिकल को देखोगे टी आई, अगर देखोगे टी भी हमारा, आई भी है, पी भी हमारा यहाँ पे है और सी भी हमारा यहाँ पे है, ए भी हमारा है और एल भी हमारा, यानी टिपिकल को इसके द्वारा बनाया जा सकता है। लेकिन एप्लीकेशन को हम मल्टीप्लीकेशन वाली मीनिंग से नहीं बना सकते, क्योंकि इसको बनाने के लिए हमें डबल पी चाहिए और यहाँ पे डबल पी हमारे पास नहीं है, सिंगल ही पी है, ठीक है। इसलिए हमारा सी नंबर सही हो जाएगा कि नहीं किया जा सकता, तो एप्लीकेशन का जो है उपयोग नहीं किया जा सकता, इसको नहीं बनाया जा सकता मल्टीप्लिकेशन के द्वारा। इस टाइप के क्वेश्चन आते हैं आपके पास वर्ड फॉर्मेशन में। देखो आगे देखो, जैसे हमारे पास यहाँ पे क्या है, इसके द्वारा हमें देखना है कि ये बनाए जा सकते हैं कि नहीं। अब देखो सी ओ, सी ओ भी है हमारे पास, एन भी है हमारे पास, टी भी है, ए भी है, आई भी है, एन भी है, यानी इसको बनाया जा सकता है, ठीक है। हमसे क्वेश्चन में क्या पूछा, नहीं बनाया जा सकता। पहला बनाया जा सकता है नेशन, एन है, एन भी है, ए भी है, टी भी है, आई भी है और ओ भी है, एन भी है, यानी कि नेशन को हम बना सकते हैं, ठीक है। डबल एन भी है हमारे पास, ठीक है, तो नेशन हम बना सकते हैं, ठीक है। अब यहाँ पे देखो मेंशन एम ई, तो हमारे पास एम भी है, हमारे पास ई भी है, यहाँ पे एन है, यहाँ पे टी भी है, यहाँ पे आई है और यहाँ पे ओ भी है और यहाँ पे एक एन भी है, यानी कि मेंशन भी बना सकते हैं। अब जरा कंट्रोल को देखो, कंट्रोल को देखोगे ना तो यहाँ पे तुम्हें दिखेगा आर, लेकिन यहाँ पे हमारे पास कहीं भी आर नहीं है, इसलिए इसको नहीं बना सकते हैं। बात आप समझ गए ना कि वर्ड फॉर्मेशन में क्या होगा कि हमें एक मीनिंग देगा, ये जैसे यहाँ पे दिया हुआ है, और इसी का यूज करके हमको इनको बनाना रहेगा। तो यहाँ पे क्या केसेस बन सकते हैं, या तो बन रहा होगा या फिर नहीं बन रहा होगा। बात आप समझ रहे हैं ना, या तो बन रहा होगा या तो फिर नहीं बन रहा होगा, बस ऐसे ही बातें यहाँ पे है, ठीक है। बात आपको समझ में आई क्या, बोलो।
इतनी सी बात आपको समझ में आ गई, बताओ जरा जल्दी से। ठीक है मेरे दोस्त, तो ये बातें इतनी हो गई कि ऑप्शन हमारा यहाँ पे डी गलत हो जाएगा, सही होगा। क्यों, हमसे पूछा था नहीं बनाया जा सकता, कंट्रोल को नहीं बनाया जा सकता इसके द्वारा। ठीक है, चलो आगे। तो वर्ड फॉर्मेशन में बस इतना ही। अब देखो जैसे यहाँ पे हमसे कुछ नहीं बोला है, सिर्फ हमको दे दिया, यहाँ पे हमें ये दे दिया क्वेश्चन और इससे देखो क्या है। तो इस तरीके जब बोलता है ना तो यहाँ पे ऐसा अब हम नहीं कर पाते कि कौन बनेगा कौन नहीं बनेगा। तो हम क्या देख लेते हैं कि भाई देखो जब चार ऑप्शन दिया है उनमें से सही कोई एक ही होगा, तो यानी इन चार में से तीन एक एक तरह के होंगे और चौथा डिफरेंस होगा, बस हमको वही ढूंढना है। तो देखोगे volt, V O L T, volt बनाया जा सकता है, वाल वी ए, अब देखो यहाँ पे ए नहीं है, यानी कुछ ये हमको अलग लग रहा है, ये इससे नहीं मेल खा रहा है। आगे देखो tool, T double O L, tool बनाया जा सकता है, लूट, एल डबल ओ टी बनाया जा सकता है, यानी ये जो तीनों हैं ये इसके द्वारा बनाए जा सकते हैं, यानी ये नहीं बनाया जा सकता। तो एग्जामिनर के कहने का मतलब था कि ये वाला ऑप्शन आपसे पूछ रहा था जो सबसे अलग है। ठीक है, बोलो। इसी तरीके से यहाँ पे जब आओगे प्रैग्मेटिक में आओगे तो यहाँ भी आपको यही करना है कि कौन सा इन चारों में से ऑप्शन अलग है वही चुनना है। जैसे जी यू आई, तो यहाँ पे जी बी आई और यू नहीं है, है ना, यू नहीं है, यानी ये हमको कुछ अलग दिख रहा है। अब देखो यहाँ पे A G M A, A A G M A दिया हुआ है, आर आर बी ए के, यहाँ पे हमें के नहीं दे रहा है, के ये भी नहीं बनना हमारा, game, G A M E ये भी नहीं बन रहा, magic, M A G M A G I C, magic हमारा बन रहा है। यानी अब देखो यहाँ पे क्या हो रहा है कि ये तीन जो है ना, ये जो तीन है, ये तीन तो हमारे इसके द्वारा बनाए जा सकते हैं, लेकिन ये ऑप्शन अलग है तो हमारा ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा। क्यों? क्योंकि ये तीनों एक ही प्रजाति के हैं और ये डिफरेंस है, तो हम अलग वाले को अलग कर देते हैं। ठीक है, तो ये हमारा यहाँ पे ये हो जाएगा। तो यहाँ पे देखो पीछे हमसे क्या बोला, क्या वो बोलना चाह रहा था भाई मेरे, यहाँ पे ये बोलना चाह रहा था कि अलग बताओ, तो हमने देखा कि ये तीनों इससे बनना है लेकिन ये बी नंबर नहीं बनना, हमने उसको सही कर दिया। और यहाँ पे जब हमने आगे देखा तो यहाँ पे ये तीनों नहीं बन रहा, ये चौथा, ये तीनों नहीं बन रहा, ये चौथा बन रहा है, तो ये पूछा, यानी कि जो ऑप्शन में डिफरेंस है वो आंसर करना है जब लैंग्वेज ना दी हो तो। आगे अब देखो पांचवें तो आप कर ही लोगे ना, जिनका निर्माण इनका प्रयोग करके नहीं किया जा सकता, आप आंसर तो कर सकते हो ना, इसकी प्रैक्टिस तो आप कर ही लोगे। अब इतने तो समझदार हो कि भाई हमारे पास सिर्फ इतनी चीजें हैं और इन्हीं से मीनिंग बनाना है। जैसे चेक करो सोल्यूशन एस ओ है, एल है, यू है, टी है, आई है, ओ एन है ना, सोल्यूशन इससे बनाया जा सकता है। Result R E S U L T result भी बनाया जा सकता है। मोशन एम ओ एम नहीं है हमारे पास, मोशन को नहीं बना सकते, यानी कि शायद यही ऑप्शन सही होगा। यहाँ पे lotion L O L O T I O N lotion, यानी कि इसको हम नहीं बना सकते, तो इसलिए ऑप्शन नंबर सी हमारा सही हो जाएगा। तो इतना तो आप चेक ही कर सकते हो ना, ठीक है। बस ये है कि यहाँ पे जो वर्ड जितनी बार आया है उतनी बार यूज कर सकते हो। एक बार आया है तो एक बार, तीन बार आया है तो तीन बार। अब ऐसा जरूरी नहीं है कि अगर तीन बार हमारे पास आया हुआ है तो जैसे यहाँ पे ओ दो बार आया है तो जरूरी नहीं है कि हम दो बार यूज करें, हम एक बार यूज करके भी बना सकते हैं, लेकिन दो से ज्यादा नहीं यूज कर सकते हैं, इस बात का आपको ख्याल रखना है। छठवां क्वेश्चन जो है आप कर लोगे कि मल्टीप्लीकेशन है, यहाँ से आप क्या नहीं बनाया जा सकता ये आप कर लोगे, समझदार हो। सातवां क्वेश्चन भी आप कर लोगे यहाँ से कि क्या नहीं बनाया जा सकता है। आठवां भी आप कर लोगे कि प्रयोग करके किया जा सकता है, यानी अक्षरों का प्रयोग करके किया जा सकता है, किसका निर्माण किया जा सकता है ये आपको बताना है। यानी यहाँ पे तीन ऐसे होंगे जिनका नहीं किया जा सकता, केवल एक ही ऐसा होगा जिसका किया जा सकता है, तो वो हमारा सही हो जाएगा। आठवां नौवां क्वेश्चन भी आप अपने से कर लेना कि जितनी चीजें यहाँ पे दी हैं बस उनका ही यूज होना चाहिए, अगर किसी में कुछ अलग है तो वो हमारा ऑप्शन सही हो जाएगा। दसवें नंबर में भी आप सेम चीज कर लोगे, प्रैक्टिस कर लेना, पीडीएफ आपको टेलीग्राम पे मिलेगा। आते हैं हम लोग जम्बलिंग वाले पे, तो डिक्शनरी हमने देखा, डिक्शनरी पे ज्यादा टाइप नहीं है, नॉर्मल सा है। जम, जम्बलिंग में तो कुछ भी नहीं है, आपको एक मीनिंग देगा उसी को यूज करके दूसरे को बनाना है, नहीं बन रहा तो ऑप्शन सही है, जो बोल रहा है उस तरीके से आपको करना है, बस आपको जितने लेटर दे दिए जाएंगे उतने का यूज करना है, उसे ज्यादा नहीं करना, तो ये हो जाएगा। अब जम्बलिंग में देखो क्या होता है, जम्बलिंग को हम लोग बोलते हैं अक्षरों का तार्किक क्रम। इसको हम लोग हिंदी पे क्या बोलते हैं, अक्षरों का तार्किक क्रम बोलते हैं। क्या बोलते हैं मेरे, मेरे भाई, अक्षरों का तार्किक क्रम बोलते हैं, ठीक है, बोलो। तो अब देखो यहाँ पे क्या है, ठीक है, इसको हम लोग बोलते हैं अक्षरों का तार्किक क्रम, अक्षरों का तार्किक क्रम, ठीक है, अक्षरों का तार्किक क्रम। और देखो यहाँ पे मेरे भाई आप बोलोगे जरूर, लेकिन यहाँ पे कुछ ऐसा बताने लायक नहीं होता इस चैप्टर में अक्षरों के तार्किक क्रम में, यहाँ सब कुछ आपके ऊपर डिपेंड होता है। फिर भी कुछ चीजें बता दी जाती हैं कि इस टॉपिक में आने वाले प्रश्न में कुछ अक्षर अव्यवस्थित रूप में दिए होते हैं और हम उन्हें पुनः व्यवस्थित करके एक अर्थपूर्ण शब्द बनाते हैं। यहाँ पे, यहाँ पे आपको एक मीनिंग दे दी जाएगी जो अव्यवस्थित रहेगी। जैसे मान लो कि मल्टीप्लिकेशन लिखा रहेगा लेकिन वो अलग-अलग लिखा रहेगा, वो कुछ आप अगर पढ़ना चाहोगे पढ़ नहीं पाओगे, ठीक है। तो वही आपको एक अर्थपूर्ण से मीनिंग बनानी रहेगी, यही होती है जम्बलिंग। आ जाओ, जैसे ये देखो यहाँ पे, ठीक है, ये यहाँ पे दिया हुआ है, इससे आप क्या बना सकते हो ये आपको बताना है। क्या दिख रहा है देखो, इसको गौर से देखो, आपको यहाँ पे क्या दिख रहा है बताओ जरा। पहले नंबर पे आपको क्या दिख रहा है यहाँ से बताओ जरा।
बोलो जल्दी से बोलो, एक बार देखो इसको अपने आंखों से कि क्या बना सकते हो आप। बोलो यहां से क्या बना सकता है, बताओ जल्दी से, कौन सी। और देखो यहाँ पे ऐसे क्वेश्चन देखता है ना कि जो आपने कभी-कभी सुना हो, ऐसे नहीं देगा जो वर्ड आपने कभी नहीं सुने हैं, तो जो वर्ड सुने वही कुछ यहाँ से ऐसा बन रहा होगा। जैसे यहाँ पे आपका क्या बन रहा है ना, इंसाइक्लोपीडिया। क्या बन रहा है, इंसाइक्लोपीडिया। क्या बन रहा है यहाँ से, यहाँ से आपका बन रहा है इंसाइक्लोपीडिया। बोलो ई भी है यहाँ पे, एन भी है, सी भी है, है ना, और हमारे पास वाई भी है, इंसाइक्लोपीडिया बन रहा है यहाँ से। तो आप या तो यहाँ पे डायरेक्ट देख के बता सकते हो कि क्या बन रहा है, या तो आप ऑप्शन की मदद ले सकते हो। कैसे, जैसे यहाँ पे नौ है ना, तो नौ के स्थान पर क्या आया है, वाई आया है। बारह है, बारह के स्थान पे क्या आया है, ई आया है। ग्यारह है, ग्यारह के स्थान पर क्या आया है मेरे दोस्त, बोलो, ठीक है बताओ। नौ के स्थान पर हमारे पास क्या आया है, बताओ। दो दो चार दो छः दो आठ, दो दो चार एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ, नौ पे हमारे पास आया हुआ है यहाँ पे ई, ठीक है, ध्यान देना है, थोड़ा सा पास पास टाइप हो गया, ठीक है। बारह बारह नंबर पे हमारे पास क्या आया है, ए आया है। ग्यारह नंबर पे हमारे पास क्या आया है, ई आया है। एक नंबर पे हमारे पास क्या यहाँ पे सी है। और छठवें नंबर पे क्या होगा मेरे भाई, छठवें नंबर पे आपके पास एल होगा, सातवें नंबर पे वाई होगा, और आठवें नंबर पे, आठवें नंबर पे आपके पास पी होगा। दसवें नंबर पे क्या होगा, ठीक है, अगर आठवें पे हमारे पास पी है, नौ और दसवें नंबर पे आपके पास एन होगा, तीसरे नंबर पे आपके पास ओ है, पांचवें नंबर पे आपके पास क्या है, डी है, दूसरे नंबर पे आपके पास आई है, और चौथे नंबर पे आपके पास सी है। यानी इस तरीके से आप ऑप्शन की भी मदद ले सकते हो, ठीक है। बोलो बात आपको समझ में आई कि नहीं आई, बताओ जरा। तो यहाँ पे क्या था कि ये जितने लेटर है ना, यानी बारह है, इनकी नंबरिंग की गई है। तो आप क्या कर सकते हो कि जस्ट ऑप्शन के ऊपर उसी नंबर वाला लेटर लिख के आप पढ़ सकते हो। तो आपको क्या होगा कि जब आप यहाँ पे लिखोगे तो जब इसको पढ़ोगे ना तो एक कोई मीनिंगफुल सेंस नहीं दे रहा होगा, वो आपको अंदर से ही पता चलेगा नहीं यार ऐसा नहीं होता है, ठीक है। तो आप यहाँ से ऑप्शन से भी क्या कर सकते हो, ऑप्शन में लिख के आप चेक कर सकते हो कि ऑप्शन मेरे भाई क्या सही हो सकता है। अब जैसे अगर यहाँ पे बी नंबर पे लिखो तो ग्यारह पे हमारे पास क्या आया है, ग्यारह पे हमारे पास ई आया है। दस पे हमारे पास क्या आया है, दस पे हमारे पास एन आया है।
उसके बाद एक पे हमारे पास क्या आया है, सी आया है, और सातवें पे हमारे पास क्या आया है, वाई आया है, ठीक है। उसके बाद देखोगे चौथा, चौथे पे हमारे पास क्या है, सी है। छठवां, छठवां हमारे पास क्या है, छठवां है हमारे पास एल। तीसरा, तीसरा हमारे पास है ओ। उसके बाद आठवां, आठवां हमारे पास क्या है, आठवां है हमारे पास पी। नौवां, नौवां हमारे पास क्या है, आठवां पी है तो नौवां हमारे पास ई होगा। बोलो पांचवा हमारे पास क्या है, पांचवा है हमारे पास डी। उसके बाद हम देखेंगे यहाँ पे दूसरा, दूसरा हमारे पास क्या है, आई है। और दूसरे के बाद हमसे बारह पूछा, यानी जस्ट लास्ट में हमारे पास ए है। तो ये देखो हमारे पास क्या बन गया, इनसाइक्लोपीडिया। यानी इस तरीके से ऐसा लग रहा होगा आपको कि इसको हमने पहले कभी सुना है। तो आप क्या बोल सकते हो कि ऑप्शन नंबर बी हमारा सही है। इसके द्वारा हम क्या बना सकते हैं, इनसाइक्लोपीडिया बना सकते हैं। बोलो, या तो आप जैसे सामने देखते हो इतनी कठिन नहीं देता है पेपर में, ठीक है, फिर भी आपके प्रीवियस ईयर पे आया हुआ ही क्वेश्चन है, है ना, आपको ऐसे ही वर्ड देगा जो आपने कभी सुने हो, ठीक है। तो आप क्या करोगे, या तो देख के पहचान जाओगे, पहला तरीका हुआ है कि भाई देख के ही बता दो। दूसरा तरीका फिर ये है कि आप हर एक ऑप्शन के हिसाब से वहां पे लेटर लिखो और एक आपको मीनिंगफुल वर्ड मिल जाएगा। बस यही दो तरीके हैं और इसमें ऐसा कुछ नहीं है कि पढ़ाने लायक हो। यहाँ पे आपके ऊपर डिपेंड है कि जितनी चीजें आप देख सकते हो, जितना जल्दी आप पहचान सकते हो। अब जैसे यहाँ पे आप देखो, अब यहाँ पे कुछ नहीं बताया जा सकता कि भाई क्या ट्रिक लगानी, कोई ट्रिक नहीं है। पहला तरीका है कि आप या तो डायरेक्ट आंसर दे दो, या तो आप डायरेक्ट आंसर दे दो, या तो फिर क्या करो आप ऑप्शन की हेल्प ले लो। क्या करो, या तो फिर आप ऑप्शन के हिसाब से इन सभी को अरेंज कर दो। बोलो, तो यहाँ पे हम क्या करते हैं भाई, यहाँ पे अगर आप देखोगे ना तो यहाँ पे एक वर्ड बन रहा है इंडिकेटर, इंडिकेटर। और इंडिकेटर, इंडिकेटर आपने सुना ही होगा कि गाड़ियों में होता है, ठीक है। बोलो, तो क्या बना यहां से इंडिकेटर। जो जो नहीं बना पा रहा है इंडिकेटर वो यहाँ पे जैसे पांचवें स्थान पे क्या आया, दो दो चार पांच आई आया है, दूसरे स्थान पर डी आया है, पहले स्थान पर फिर से एन आया है, नौवें स्थान पर दो दो चार दो छह और नौ लेटर ये नौ पे लास्ट, लास्ट में ए आया है, ठीक है। और आठवें पे हमारे पास ए आया है, चौथे पे हमारे पास ओ आया है, तीसरे पे हमारे पास आई आया है, सातवें पे हमारे पास क्या आया है, सी आया है, छठवें पे हमारे पास टी आया। इस तरीके से आप बना सकते हो। तो जब इसको आप पढ़ोगे ना इंडियन रे, तो आप क्या है पढ़ नहीं पाओगे, ठीक है। और जब इसको लिखोगे आप क्या कर सकते हो, ऑप्शन के मदद से आप इनको लिख सकते हो कि जो जैसे यहाँ पे चार है तो यहाँ से चौथा लेटर उठा के लिखो, फिर नौवां लिखो, फिर पहला, फिर तीसरा, फिर दूसरा, तो एक मीनिंगफुल वर्ड आपको मिल जाएगा। तो यहाँ पे कुछ ऐसा पढ़ाने लायक नहीं, यहाँ पे डिपेंड है आपकी प्रैक्टिस के ऊपर। बस यहाँ पे आपको बता दिया गया कि आप दो तरीके से कर सकते हो, तो आप इसको या तो आप इसको देखते ही पहचान जाओगे कि डायरेक्ट आप मीनिंग बता दोगे, ठीक है। इंडिकेटर, तो जब आप इंडिकेटर के लिखोगे ना तो अब देखो यहाँ पे नंबरिंग करो, इंडिकेटर आई हमारा किस स्थान पे आया है मेरे भाई, आई हमारा आया है पांचवें पे, बोलो आई आया पांचवें पे हमारे, पांचवें के बाद जो एन है, एन हमारा आया पहले पे। तो अब देखो जैसे ही लिखोगे ना फाइव और वन का क्रम कुछ बन रहा है, फाइव और वन, तो अब यहाँ पे ऑप्शन अगर देखोगे तो आपके पास फाइव के यही दो ऑप्शन है, इसमें फाइव के बाद टू है, इसमें फाइव के बाद एन है, यानी कि ये सी नंबर आपका सही हो जाएगा फाइव वन वाला, ठीक है। बस इस तरीके से आपको करना होता है, या तो आप डायरेक्ट कर लो या तो फिर आप ऑप्शन की मदद से आप कर पाओगे बस। और यहाँ पे ज्यादा ऐसा कोई ट्रिक नहीं है, कुछ बताने लायक नहीं है कि आप करो। अब यहाँ पे देखो जैसे हमारे पास तीसरा क्वेश्चन है, इसका आपको आंसर बता दिया जा रहा है कि आंसर हमारे पास क्या होगा, आंसर इसका होगा सी नंबर सेवन फाइव थ्री वन। क्या होगा सेवन फाइव थ्री वन, यानी कि यहाँ पे बी नंबर है, ये ऑप्शन इसका सही होगा। इसके हिसाब से आप अरेंज करोगे वर्ड को तो एक मीनिंगफुल आपको मीनिंगफुल सेंस मिल जाएगा। इसको आप अरेंज करके देख लेना, बस इसी तरीके से करने होते हैं। चौथे नंबर पे आओगे, चौथे नंबर पे हमारा आंसर क्या होगा मेरे भाई, बोलो यहाँ पे क्या हो जाएगा। चौथे नंबर पे जो हमारे पास आंसर होगा वो क्या बनेगा, वेरिएशन। इससे हम क्या बना सकते हैं, वेरिएशन बना सकते हैं, V A R I T I O N, variation बना सकते हैं। अब वी हमारा कहाँ पे आया है, वी आया है तीसरे पे, ए हमारा कहाँ पे आया है, चौथे पे आया, यानी तीन और चार। बोलो वी हमारे पास कहाँ पे आया है, तीसरे पे आया है। बोलो कुछ ऑप्शन में गड़बड़ है क्या यहाँ पे, बोलो मेरे भाई। यहाँ पे चौथा क्वेश्चन है, बताओ यहाँ पे क्या सही है आपके पास, बोलो। यहाँ पे एक वर्ड टाइप कर लेना, यहाँ पे एन होगा, यहाँ पे एन होगा, क्वेश्चन में थोड़ा सही कर लेना, ठीक है। यहाँ पे क्या होगा, एन होगा, तब एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ, हाँ अब जब इसको आप सही करोगे ना तब ये होगा, है ना। क्वेश्चन में थोड़ा सा मिस टाइपिंग थी, यहाँ पे पहले एक एन ऐड कर लेना, तब हमारा क्या होगा, वी जो आएगा वो चौथे पे आएगा, ए हमारा पहले, ए हमारा अब ये पांचवें पे आएगा, ए हमारा आ जाएगा पांचवें पे, तो यानी चार और पांच वाला जो ऑप्शन होगा ये बी नंबर आपका सही हो जाएगा, ठीक है। तो इस तरीके से आप इनको अरेंज कर सकते हो। पांचवें नंबर पे हमारा क्या सही हो जाएगा, पांचवें नंबर पे हमारा कौन सा सही हो जाएगा, स्ट्रेंजर। स्ट्रेंजर यानी कि स्ट्रेंजर का मतलब है बी नंबर। स्ट्रेंजर जब आप लिखते हो ना, S T R A N G E R, stranger. तो अब देखोगे एस हमारा कहाँ पे आया हुआ है मेरे भाई, एस हमारा आया है सातवें नंबर पे। आई हमारा कहाँ पे आया हुआ है, ये टी है ना, स्ट्रेंजर, ये क्या है हमारे पास, टी है। टी हमारे पास कहाँ पे आया मेरे भाई, पांचवें नंबर पे। सात और पांच वाला ऑप्शन सही हो जाएगा सी नंबर। इससे क्या बन रहा था, स्ट्रेंजर। तो जैसे या तो आप मीनिंगफुल वर्ड बन जाएगा स्ट्रेंजर, तो फिर आप इसके हिसाब से नंबरिंग कर लो, आपको ऑप्शन मिल जाएगा। या तो आप नहीं बना पा रहे हो डायरेक्ट, तो आप इनको उठा के यहाँ पे ऑप्शन पे रखते जाओ, तो आपको एक मीनिंगफुल वर्ड मिल जाएगा। ठीक है मेरे भाई, बोलो, बस यही दो तरीके इनको करने के। छठवां नंबर, छठवें का आपको ऑप्शन बता दे रहे हैं सीधा, आप उसको कर लेना। ठीक है, यहाँ पे चार दो छः तीन, चार दो छः तीन वाला ऑप्शन सही होगा। अब जो भी बन रहा हो आप उसको बना के एक बार चेक कर लेना, जब इनको इसके हिसाब से रखोगे एक मीनिंगफुल वर्ड मिलेगा। बाकी भी आप करके देखना, वहां से भी आपको क्या मिलता है। ठीक है, यहाँ पे हमारे पास क्या हो जाएगा, छः पाँच दो तीन वाला है ना, छः पाँच और दो तीन, ये बी नंबर ऑप्शन सही होगा। तो यानी कि इस तरीके से हमें यहाँ पे क्वेश्चन करने होंगे। ठीक है मेरे भाई, बोलो। तो ये होता है हमारे पास वर्ड फॉर्मेशन। अब देखो एक बात यहाँ पे ये सुनो कि वर्ड फॉर्मेशन में हमारे पास कुछ भी बताने लायक नहीं है, कुछ भी नहीं बताया जा सकता, कोई भी मीनिंग आ सकती है। तो या तो आप डायरेक्ट बता सकते हो, डायरेक्ट आंसर कर सकते हो, या तो फिर आप ऑप्शन की मदद ले सकते हो। इन ऑप्शन के हिसाब से मीनिंग को उठा के रख दो, आप क्या कर पाओगे मेरे भाई, ऑप्शन के हिसाब से रख दोगे तो आंसर मिलेगा। ये दो तरीके हैं वर्ड फॉर्मेशन के लिए। और जंबलिंग में हमारे पास क्या था, ये हम लोग क्या था, ये जंबलिंग था ना, हाँ जंबलिंग में हम लोग इस तरीके से कर सकते हैं। सॉरी, वर्ड फॉर्मेशन हमारे पास जो होता है, ये तो जंबलिंग था। वर्ड फॉर्मेशन में हमें एक वर्ड दिया जा सकता है, उससे हम कौन-कौन से वर्ड बना सकते हैं, नहीं बना सकते, ये बताना होता है। और डिक्शनरी में बहुत ही आसान होता है, डिक्शनरी में हमें कुछ नहीं करना, बस ए से जेड की तरह हमें उन्हें सेट करना होता है। कभी उनको बोलेगा जब ए से जेड में सेट करोगे तो तीसरे पे क्या आ जाएगा, तो जो तीसरी जगह पे आ रहा है वो मीनिंग हो जाएगी। कभी बोलेगा उल्टा सेट करो, तो आप उनको पहले सीधा सेट करके उस ऑप्शन को ही पलट दोगे, आपका आंसर आ जाएगा। बस इतने ही टाइप के यहाँ से क्वेश्चन पूछे जाते हैं और बहुत ही ये छोटे टॉपिक होते हैं। ठीक है भाई, बोलो। लेकिन एक एक नंबर के क्वेश्चन यहाँ से कभी-कभी पूछ लेता है। तो आज की क्लास में इतना ही। यहाँ पे देखो कुछ ऐसा समझाने लायक नहीं, कुछ ट्रिक नहीं है, सब कुछ बेस्ड है आपके अल्फाबेट पे, सब कुछ वहीं पे होना है। ठीक है, बोलो। अब हम लोग जब आगे पढ़ेंगे, जैसे मिसिंग नंबर हो गया या नंबर सीरीज हो गया, तब वहां पे कुछ बताने लायक कॉन्सेप्ट होते हैं तो हम लोग वहां पे देखेंगे। लेकिन आपको भरोसा होना चाहिए अपनी प्रैक्टिस पे, जब तक आप प्रैक्टिस नहीं करोगे आपको चीजें समझ में नहीं आनी है। यहाँ से आप समझ लिए, फिर आप व्यस्त हो गए अपने पे, फिर भूल जाओगे। तो यहाँ से जो समझो उसको प्रैक्टिस करो तो चीजें आपको समझ में आएगी। ठीक है भाई, तो चलिए दोस्त आज की क्लास में इतना ही, मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट क्लास में। अगर क्लास आपको अच्छी लगी है तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना और दोस्तों के साथ भाई मेरे जरूर शेयर कर देना। ठीक है भाई, तो चलिए आज की क्लास में इतना ही, मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट क्लास में।